आप सब का मेरे चैनल में फिर से स्वागत है तो आज मैं ब्लॉग स्टार्ट करनी हूं रात को क्योंकि मैं कुछ बनाने जा रही थी हमारा नेपाली ट्रेडिशनल दिश तो मैंने सूचा कि इसको मैं सूट कर लेती हूं सूट कर लेती हूं तो अभी मेरा राइस तो बन चुका है और साड़े आट भी हो चुका है तो फटा फट मैं टिनर का प्रेपरेशन कर रही हूं तो वैसे एमाजॉन से मेरा एक पार्सल लाया है तो इसका भी अन्बॉक्सिंग करूंगी थोड़ी देर बार उतनी क्या है यह दिखाऊंगी मैं और तो लेट स्टार्ट पहले दिखाती हूं मैं पहले बनाऊंगी आलू चॉप कि मुझे बहुत दिन से क्रेवीं हो रहा था आलू च को तो मैं दिखाती हूं मैं कैसे बनाती है तो इसके लिए पहले मैंने आलू को बॉयल कर लिया है अलू को बॉयल कर लिया है यह क्या लगा है नेल्स में मार कर अच्छा थीक्या चोड़ दीजिए तो यह आलू को बॉयल कर लिया है अद्रक को कदुकस कर लिया है यह प्या को गोल लिया था इस बेसन में मैंने डाला है हल्दी और नमक बस अब थोड़ा सा जब मैं बनाऊंगी यह थोड़ा सा हींग डालूंगी इसमें तो पहले आलू चॉप बना लेती हूं चुरूब पोली हूं इसके लिए मैंने पैन को बिठा लिया है यह थोड़ा गरम हो तो अभी पैन गरम हो चुका है तो इसमें मैं डालूंगी थोड़ा सा रिफाइन ओल थोड़ा सा ली थोड़ा ज्यादा ही डालना पड़ेगा क्योंकि वो जालू का चॉप होता है ना उसको अच्छे से तेल में वो गुज जाए तो यहां भी मेरा ट्राइपॉड में ठीक अब इसमें मैं थोड़ा सा जीरा डालूंगी आप अजवाइन भी आड़ सकते हैं मुझे अजवाइन का टेस्ट उतना पसंद नहीं है इसलिए मैं जीरा डाल रही हूं जीरा का टेस्ट भी अच्छा होता है और यह पावभाजी बनाने का है जो मैश करते पावभाजी उस जाता है अब यह मिक्स हो चुका है इससे मैं चोटी-चोटी बाल्स बना लूँगी मैंने छे बाल बनाये थे शिक्स इकोल पोशन में डिवाइट करने के बाद इसको ऐसका की गोल करके इसको थोड़ा शाप पुस करेंगे तो यह ऐसा वाला चॉप बन जाएगा क्या बोल मैं थोड़ा सा तीस्ट इंहेंस हो जाता है तो इसको मिक्स कर लूँगी देखिए इसका कनसंटेंज सी ऐसे रखना है मतलब गाड़ा भी नहीं पत्ला भी नहीं गताम आपको जैसा पसंदे कि आप इसया थीक भी रख सकते हैं लेकिन एसा ही पसंद ऐसा थे करका टाया पूर पूर करें और बेशन अच्छे से कोट कर लीजिए जैसे मैंने किया है मैं बहुत मतलब पतला कोटिंग कर रही हूं मुझे इसा पतला कोटिंग ही पसंद है अब भी देखिए मैं अबरा ट्राइब और को साथ साथ में हिला रही हूं और यहां पर तेल भी गरम हो चुका है मैं तेल को अच्छे से पैन के चारो तरफ गुमा लेती हूं इसके बार मैं क्या करूंगी एक एक करके जो मेरा पकोड़ा है उसको इस तेम के अंदर डाल दूंगी आपको गैस मीडियम टू हाई रखना है इसके बाद एक साइड वह बन जुका है अब दूसरे साइड में एक करके पलट रही हूं अब ही मेरा जो चौप है वह बन चुका है तो मैं इसको निकाल लेती हूं एक एक करके देखे कितना सुंदर गोल्डन ब्राउम हो चुका है दोनों तरफ इसको निकाल लेती हूं मैं तो आलू चौप नहीं खाएगी इसलिए मैं उसी तेल में चेरी के लिए अलू को फ्रा छुछल्छ करते हैं तो अज यह हुआ हैना पिजर्थ की एक आनी सुर्मनें दे इसको मुफने होती है यह तो आज Cathy की थी का सब्सक्रा टूर भूता है और यह है ओट एई अडरा को शुर्मनें तो मुझे चाहिए एक प्याज, दो मिर्च, अद्रक और टमाटर, अज मंडे है हम लग लसन नहीं खाएंगे तो इसलिए मैं लसन नहीं लगा रही हूं लेकिन हम लोग प्याज खा लेते हैं मंडे को अभी स्टार्ट करते हैं तो मैं घर का ही है ना यह ट्राइकोट इती प् सेम पैन में बना रही हूं क्योंकि घर के लोग ही खाएंगे तो सबसे पहले मैं यह सरसो का तेल डाल रहे हूं थोड़ा सा थोड़ा सा जीरा मैं ने फोरन के लिए डाल दिया उसके बाद यह जो फर्मेंटेट राई साथ है इससे मैं पानी को निकाल लोगी प्राइपोड यह भर उतुकर में ज्यादा इसको तो मेरे हातम में अपको इसको मैं ठाइब आई एक प्राइब अज़ाब पॉलग तो कि में नहीं हुआ यह जोते हो खाया है तो मैं ठोड़ा साइब यह इसको भी बार उत्यानों करने का दूरत नहीं है क्योंकि इसको पहले से पकाया है वो अट गरम पानी में उबालकर उसको तूफे सुखाते हैं इस साथ को इसमें मैं अब डाल रही हूं यह जो कटावा प्यास कटावा प्यास जो मिस्क खेज दो मिस्को आप चाहें तो यह जो साथ है इसको हटा भी सकते हटा कर इसको अच्टे से भून भी सकते हैं तो तमाटर काटके रखा था मैंने वो तमाटर नमत अच्टे कर लेते हैं तो थोड़ा चेक कर लेते हैं इसको अपना इसमें पानी सेगी उसना आप कर सकते हम दो लोगों की लिए में डाल भी हूं थोड़ा सा डाल भी हूं क्यूंकि बॉil होनी के बाद थोड़ा वह सूख भी जाएगा तो पांच मीट के लिए इसको हम लोग डग कर छोड़ देते हैं आप्र फाइप मिनेट्स चेक करेंगे जब तक यह बॉil होता है हम दो जिसको कुंद्रूप भोगते हैं तब तक मैं यह जो एमाजान से पैकेट आया था इसका अन्बॉक्सिंग कर लेती हूं यह है मेरे फिस टैंक का जो फिल्टर है वो बहुत दिन से खराब हो गया है इसलिए मुझे मतलब आफ्टर एट नाइन डेस मुझे पानी चेंज करना पड़ रहा है बार-बार मतलब साफ करना पड़ रहा है बहुत प्रॉब्लम होता है सगर का काम रहता है उपर से वह एक जिससे एक वाटर फिल्टर मंगाया है इसका रिव्यू अच्छा था अज़ार अब बढ़ दिम तो यही कार्टू देख रही है तो मैं उसको बोली थोड़ा म्यूट करतूं म्यूट करने से साउंड अच्छा आता है तो यह रहा यह फिल्टर जो जिसका रिव्यू अच्छा कुको, dh kowo को मिस करने हैं यह रहा कुको, ॥ हम इस तो बहुत बड़ा है फिल्टर को मैं चेक कल करूंगी जरिक करेंगी अच्छ रात को ने खोलत आँगी छोगि 돌 Ilty इसका थितिन में मुझे पता है इसका प्ता है कवी देखना प्ड़ेगा इसका क्यासे करना तो कल मैं इस्टालेशन करूंगी तो आप लोग कल ही देख पाएंगे ये वीडियो में ही में वो डालूंगी कल तो अभी के लिए इसको मैं रख देती हूं और जो मैंने खाना बिठाया है उसको कुंद्रुक बिठाया है उसको हम लोग चेक कर लेते हैं तो अभी चेक कर लेते हैं इसको बहुत अच्छा बॉयल हो रहा है तो यह लगबग बनी चुका है तो मैटो को थोड़ा मैश कर लेते हैं इसके बाद इसमें हम लोग आड़ करेंगे पोड़ा सा यह जो कद्दुकस किया हुआ अद्रक अब पांच मिनिट फिल बॉयल करने के लिए रख देंगे इसके बाद यह बन गया उसके आद हम लोग खाना खाएंगे तो मेरा खाना रेडी हो चुका है यह रहा आलू और यह मेरा राइस तो अभी हम लोग खाना स्टार करते हैं मैं जो खाना है वो म्यूट करके ही खाऊंगी क्यूंकि इनके पापा कुछ पिक्चर देख रहे हैं जी फाइब में कुछ पिक्चर है चिंदी चोर साय बहुत अच्छा है बोल रहे थे वो तो उसका बहुत ज्य आप यह देखे मैं खाऊंगी यह बहुत ही तेस्ती ता सच में चेरी के पापा को फ्रेम में नहीं आना था क्यूंकि थोड़ा गर्मी होगी है ना तो वो सेंडू गंजी में थे तो उनको नहीं आना था और यह रहा चॉप जो मैं ले दियो फर्स बाइट और यह बहुत ही मैं कभी भी जो मतलब फेकना पड़े उतना मैं खाना कभी नहीं बनाती हूं तो मैंने बूला नहीं है तो विचारे वने खा पाए नेक्स टाइम जब मैं गंद्रुक बनाऊंगी तो थोड़ा राइस थोड़ा ज्यादा बनाऊंगी ताकि अगर फिर से उनको सेकेंड फिर तो अभी हम लोग चेरी को पहुंचा के आ चुके है गया और जो कल फिल्टर आया था एक यूरें का वह अभी चेरी के पापा देख रहे हैं निट से और उसको जोड़ने का कोशिश कर रहे हैं यह रही मेरी बचलिया और यह राको को यह राको को अभी मैं चेरी के पापा के लिए लंच का प्रिपरेशन कर रही हूं और ब्रेफस्स भी बना रही हूं तो अभी थोड़ी देर में मिलूंगी मैं जब अपना काम खतम हो जाएगा और और वह फिल्टर जूड़ जाएगा क्या का ठक ठक हो रहा है तो वैसे तो मैं अभी च मेरे पती निया जिंदे ही ने पहले बार कुछ काम किया है इन्हों इस फिल्टर को चोड़ दिया अब मेरे अक्यूरेम साफ हो जाएगा देखे यह बॉस मुह चानेले तानदे साब हो चब तानचेले देखे तो कितना फिल्टर फिल्टर यू नही था ना तो बहुत गंद अब यह सारा फिल्टर कर देगा अलो तो फिर मेरी मचलिया सुन्दर दिखेगी तो अभी चेरी के बापा का लंच बन का रेडी हो चुका है तो मैं दिखाती हूं मैंने क्या-क्या बनाया आज आज मैंने ज्यादा कुछ नहीं बनाया उनके लिए दो बॉक्स में राइस ड तो इसको फटा-फट में पैक कर लेती हूं यह पैक हो चुका कैसा लगा मेरा मैजिक ट्रिक और यह राउन का टिफेन इसके अंदर मैं इसको डाल देती हूं और इसको मैं सील कर देती हूं चलो बंद हो जाओ अच्छा मैंने ब्रेकफस्ट में बनाया है चौमिन एक चौम अच्छा यह वाला वीडियो में इसके बाद मुझी कुछ नहीं बताना था क्यूंकि घर का थोड़ा सा काम पेंडिंग है कपड़े दोने लास्ट में मैं मेरे हजबन ने गाना काया है उसको अटाच कर दूगी तो प्लीज उसको देखिए और इंजॉय करिए क्यूंकि वह बोल रहे हैं डाल देना तुम्हारे ब्लॉग में तो आपको कैसा लगा उनका गाना प्लीज कॉमें बॉक्स में कॉमें करके जरूर बताईगे का अगर पसंद आया तो मैं पका नेक्स वीडियो में भी उनको बोलूंकि की और एक गाना गाके बताओ बोलकर तो वीडियो प इस बीजनी कैसी माना मुझ दो मिल अभी है क्या मुझ वस्क है ये चोंड ही है मैं क्या करूं दिवारा, दिवारा ये